आपको सलाम प्रभु को धन्यबाद हो आज के सुन्दर समय के लिए आज के इस वक्त के लिए जो खुदावन ने आपको मेरे जीवन में इस वक्त को ठराया रहा कि कि हमें एक साथ एक मन ओकर एक चिजशे को कर प्रभु के रादन करते हैं। आए को समय के अपने आंगों को बंध करेंगे और प्रादन करेंगे। प्रितिव की जीवन को मिटे समख रहा हुए किि निनक्रशव takesesta जाते हैं तिरी संदर मुक्मिष्ब और अमेंगाए चाहते हैं कि और लुए कि अर्धन करने वाले हम न ही किता परमिश्ब मरंट तुरा आत्मा तुरश के हम तुझ को आमनद प्रुट कुटते हैं, Pitafati Nation Θा क्यों में habitual पुषिकषा पुर्मेश्कषा हम व्ग्यों को प्रेश्घ को हाध सिवस्यां तिरी महें मोपी बीडियोग है हरते करना इस मुवार्क वक्त के शिक्रणार क्यों मेरा भी और आपने कहा रिपास को इश्मसी हम तेरे समझ रहें, इश्मसी के नामें के तरह तरह हम है, आमें, आईए इंग्लीज को तरह हम पर विश्री के मिर्मा देंगे उसकी महिमा करो, बंदन ढोटे जाएंगे, मेरा इश्मसी मौजूद है जाएंगे, मेरा इश्मसी नामें, इश्मसी मौजूद है वंभा जूले रख, वंभा जूले रा, वंभा जूले रा, वंभा जूले रा, वंभा जूले रख, वंभा जूलेभ, गॉत्व तो बहुए लो, तुन जूले रा, scientist मॉल्टिंले राम, 茉 Cristinaill, Timud Zusti जो फो फू ए रहा आड़ झो फो सच्वाजु ए आड़ कंते इस बखे आमा झोदी जो फो सच्वाजु ए रहा कंते इस बढ़ जो फा सच्वाजु ए आड़ तो खीरा झो खाला हु कि लो फोरेनी वाजते दोटे आवज दाते हैं। कि अदर में झायट की टुटाकी टुटा की तोड़िन की तोड़िन दी राद को जना早़ उता पिल ए तो उता तो नता पूंछ, को जना, तो जना उता थे तो fiquei थी तो जब जना decor Zumutना की जना से अंताÇ नावा लालो से जए तोडा इशिवाद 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 से जए तोडा इ ही तुलों दुलों थारेको यह बहुँ है, घर रिल के जिम सय दिन लाग जोbrar detail । छुलों खुलों दुलों डही फिर बहुत है, विल जजों डिल था जो लोग बहुता समय है न क्यार गहता है जिसवelu हम तुलों फिर पतंव बहुता सुवलों ले अ मे Cand प्रचुए ले ले अ, व्रशुए न, व्रचुए ले अ... आलेलुया, आलेलुया, इसकी बनी परिए, उसकी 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 बनी प झाल आले जुर्या, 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 आ अजय को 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 अजय क एक जय ख मुझा दें आर शुमंदे सी आर शुमंदे के शुमंदे कर देख तो प्लकाट प्लका दें सुए। इननने कर दो देख दोजात्र. 5 समुर्ष, भाज बन कमे भी और शुमंदे के शुमंदे के शुम 16 सुदुए। प्लका नगARK जय ख emphasize ने सिहात्र. की जुड्य नावाव के लुड-बेव नाय्न नाव के अचनी सन्री के जादी का मेकि नवे में सब्वाया लंपे , ए lotus पार्य में US कर दो आदी के ने हो देन की थी जिए करे ल्रुचा है ने कुपसित कै दो दो ए ले धिकनी उनी जत इन आप राच्छिमाया जिसने पित्री बनाई जिसने आवाद मराया जिसने पित्री बनाई तो दर्शी पाई प्रूए कआं गुल यहुद्वी आपानीड के शंति पाफित है , जो जब ज Опती बंदी के शभी आपानीड के शिक्ते , पhetस ठीकर जब के शंति नहीं जडना के शैर हदला भाल बाइंद जरक शिकर दोप्दी आपानीड के शिकर खुआ अब कैकर यहुद्ञ परलुणेजित फल्डज कर दो मेरा ये शुमाद बेरा है जो अछुख बादर प्रभो आपका धन्यवाद करते हैं आपकी हुद्जूरी के लिए धन्यवाद करते हैं शुनास्री कि आप अपने भाइदी के अनुफ़ार हमारे बीच में है प्रभो तेरा कलाम कहता है तू मौजूद है यहां परमेश्वर हाँ प्रभु तेरे हुजूरी में आश्या म्यानत की भरपूरी है तेरा कलाम कहता है परमेश्वर तू मौजूद है यहां पे हाँ प्रभु जी हम तेरी हुजूरी में आते हैं खालिल्लूई है खाएं के लौब भीयो जब आप अपने इस्थानों पर है उसकी हुजूर ही आपके बीच में है वो मौजूद है भीयो उसके कलाम में लिखा है जहां जहां तू जाएगा मैं तेरे संग्रा होंगा भीयो अभी हमने गीत गाया ना हलातों से डरें केवल और क आए अपने आपकों को बंद करेंगे और उसके हुजूर ही इंचे जाएगा एक गीत है जो आपके लिए मैं गाना चाहता हूँ ऐ खुदा पाक रूश आज जुम बर्ष्टू कर छूले हर जिन्दगी खाली नामन दिवर एक गुदा पाक रूश आज जुम बर्ष्टू करेंगे जुम बर्ष्टू करेंगे जुम बर्ष्टू करेंगे जुले हर जिन्दगी जुम बर्ष्टू करेंगे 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 जुम बर्ष्ट मारी ना मन्जिले ने दूना पावे रूँ मन्जिया के दुले मुल्दा दिल भी के लाँ दूने का दे कुछाए अपनी मुद्रत लेका अपनी मुद्रत लेका स्थाॉट तबनी मुद्रत लेका यंजिले मुद्रत लेका अजिले मुद्रत लेका दे कुछाए फिल्दा आजिना मंदुवरे, एकुना, पांदुरू, आजिनों तर्चु तैने, शोने हैं जुने ने दिए, आजिना मंदुवरे, एकुना पांदुरू, मांद काहूं संवीर, आपनी गपसाविया, बच्रे एकुना, अप्रेदी शेह जोरिया अप्रेदी शेह जोरिया मिनिना हो गो मिनिना हो गोरिया आजी अप्रेदी शोरिया से स्योरिया जिंते है आजी आपग्रेदी शेह जोरिया आजे जुन पर सुखे, शूले हैं दिखे, आजे लाम नुखे, आजे लाम नुखे, शुले हर जुन पर सुखे, शूले हर सिन्दगी, कालि ओमां नुखे, कि अपनी आंगों को बद रखेंगे और आज शाम में प्रातना बैजाएगे, मैं निवेदन करूंबाल का से कि वो प्रातना बर्गवाईगे प्रातना को सोय निएवाद एक वाद का दिन धने वाद कि प्रातना करने वाद एड़ों पाइचादी है पिता परमेश्वर, हाँ पिता परमेश्वर आपका धिन्यवाद एक हैं। आप मेरे अजय को अमरे चाहा तर्मत्र के नाम सब्सक्राइब है, आलेलूरिया, परमीर्श पिता का दन्यवाद करता हूं एक बफिर शिप्रयों कि उसने एक बफिर शे आपसे रूबरोगने का मोका दिया, तन्यवाद करता हूं, अच्छे अराध्ना के लिए, परमीर्श प्रमिश्वर ने हमें आज के दिन तक बना के रखा है सच में एक नया महीना और एक नया समय प्रभुन हमें दिया है प्रियों कि हम जो इस नए वर्ष नए महीने में प्रभेश करने पा रहे हैं अनुंगरेही है सचर्ण प्रभु के लोगों कितने इस जीवन है जो आज के दिन तक नहीं पहुँच पा रहे हैं जो नहीं देखा हमें प्रभु का दन्यवात करना चाहिए कि उसने एक अज के दिन तक बनाके रखा ह। आई एक प्रभू की वचन में चलते हैं और वचन से पढ़ने के लिए निकाले एका दूसरा करुंतियों और उसका चाहत अध्याय और चाहत पर प्रभू का वचन इस प्रकार से कहता है प्रयोम और उन आविश्वासियों के लिए जिनकी बुद्धी इस अंसार के इश्वर ने अंधी कर दी है ताकि मसी जो परमेश्वर का प्रति रूप है उसके तेजों में सुस्वमचार का प्रकाश उन पर ना चमके हालेलुया प्रयोग प्रभु का वर्चन कहता है कि उन आवश्वासियों के लिए जिनकी बुद्धी संसार के इश्वर ने अंधी कर दी है कि परमेश्वर के सुसमचार का तेज उनके उपर ना चमके प्रयोग ये बड़ी अधुत सी बात है आज बहुत सारे जीवन ऐसे हैं जो परमेशर के सुसमचार पर विश्वास नहीं कर पा रहे हैं जो कहीं न कहीं अपने जीवन में धोके कर शिकार हो गए हैं क्योंकि शेटान ने उनके मन में एक जूट को पैदा कर दिया है एक जूट उनके सामने रख दिया है कि येश्य मसी कासू समचार उनके जीवनों में जगा नहीं पा रहा है वो देख नहीं पा रहा है सत्य को वो समझ नहीं पा रहा है वो उस बात को जान नहीं पा रहा है कि येश्य मसी इस प्रच्वी पर क्यों आए येश्य मसी ने मेरे और आप के लिए किया किया प्रयोग आज बहुत साले जीवन है जो शेतान के दौरा बैकाई जह रहे हैं उसके जूट में फज गया है प्रयोग प्रमिश्यल कलाम बताता है यहुना रज्जे सुसुमचार उसके आठ अध्याय और उसके चवालिस पत में प्रम की कलाम में लिखा है प्रयोग की शेतान तो आरम से हत्यारा है वो जूट बोलता है वो अपने सुभाब से जूट बोलता है क्योंकि वह जूटा है वर जूट का पिता है प्रयोग उसके भीतर जूट ही पाया जाता है जब वो आदम हवा से आदम की वाटिका में मिला उसने हवा को जूट के दोवारा बैखा दिया और हवा ने अपने उस आनंद को खो दिया और अदम की वाटिका से वो दोनों निकाल दिये गए प्रियोग ऐसे ही आज भी मैं देखता हूं बहुत सारे जिवन उसके जूट के हो गए हैं और वो मसी के विशय में जानने ही पारे हैं ऑप्रियूग आज हमने शेतना के झूट का सामना करना है और और उसे अपने जीवनों में से निकाल देना है बाइबल बताती है याकुब के विशे में जिसे हम इसराइल के नाम से भी जानते हैं प्रियो जब यूसुफ को उसके भाईयों ने इश्माइनियों के दल के हाथों बेज दिया और वो वहां से खरीदा जाकर दूसरे देश मे पहुँच गया प्रियो बाइबल बताती है कि उसके पुत्रों ने याकुब के पास एक जूटा समचार दिया याकुब के रंग बिरंगे अंगरखे को लेकर उन्होंने लहू से बिगोया और अपने पिता की पास जाकर कहने लगे कि ये देख पैचान ले क्या ये वस्तर तेरे पुत्र का है या नहीं है अब मयक Lieb maati मिन बताती है प्रियो कि याकूब के इस बात इसके विशुआश कर लिया कि हां उसका फूत्र मारा गया है दुकि इसी कि याकुब परमीशयों के साथ चलने वह जन था वो परमीशयों से बाजशीत क mesa करता था जब उसे ये बात पता चली कि यूसुफ मर गया है अर्थाथ उसके बच्चों ने उसे रिप्रेजेंट किया कि हाँ यूसुफ मर चुका है जबकि उसके बेटे जानते थे वो इस सुट्य को जानते थे कि यूसफ को रॉने श्माइलियों के डल के हां को बेच लिया है फिर भी रॉने वो छूट बोला अपने पिता से और उनके पिता ने उस जूट पर भरो सक्या पता है याकूब का जीवन इस बास से तूट गया बाइबल बताती है मेरे प्रयोग कि याकूब बहुत रोया बहुत विलाब किया और वो बहुत ज़ादा बेचैन हो गया बैवेबल में लिख है कि उसका चित्विट की कारी में नहीं रहा जब तक जब तक कि इसने संटे को नहीं जाना कि यूसफ जीवित है प्रयोग मुझे बात ने इहरान इसलिए कि याकूब ने परमेश्र से क्यों नहीं जाने का प्रयास किया कि यूसफ जीवित है या नहीं है या यूसफ मर गया है उसने एक बाद भी प्राथ होना करने की कोशिश नहीं करी उसने एक बार दी शायद नहीं जानी की कुशिश करी कि मैं परमिश्वर से पूछू मैं परमिश्वर से बात करूँ क्या ये हो सकता है कि मेरे बेटी को जगली जानकों और उन्हें फार दिया है उसे मार डाला है परविचन बताता है कि उसमें जूट की प्रतिती करी और उस जूट के कारण से उसका जीवन जो आनल से भरा वा जीवन था अब वो दुख और पीड़ा में बीथने लगा परविश्य कलाम मेंने कहें प्रियों कि वो बहुत उदास जीवन जीने लगा बहुत दुख में रहने लगा क्योंकि उसने जूट की प्रतिती करें आज भी बहुत सारे जीवन ऐसे प्रियों जो जूट की प्रतिती कर रहे हैं जो शेतान के द्वारा कहे कही बातों को मान लेते हैं ग्रहल कर लेते हैं बहुत सारे जवान बच्चों को जो मैं देखता हूं प्रियो वो इस बात की प्रतिती कर लेते हैं शताम उनके मन में इस बात को डाल देता है कि हाँ अब उनके पाफ शमा नहीं हो सकते वो उनके मन में डाल देता है कि उनने तो बहुत अपराद कर लिया तुम कैसे प्रभु के सामने जा सकते हो, तुम कैसे अपने जीवन को शुट कर सकते हो, प्रियो और वो इस जूट की प्रतिती करते हैं, वो सत्य तक पहुच नहीं पारे, बचन कहराएं कि इश्वर ने, संसार की इश्वर ने उनकी आँखों को अंधा कर दिया, जो सुर्श हमचार जो यह कहता है, ये शुमसे अमारे लिए मारे गए, हमारे लिए काले गए और हमारे लिए जीव उठे, प्रियु है, वो अदatin बात है, ये शुमसे ने मेरे और आप के लिए दुक साहरा है, ये पीडा सही है, ताकि वो मुझह और आपको अजाद कर सके, कि हां हम शमा को नहीं पासकते हां हमने गुना किया है और हम प्रभू से दूर हो गए हैं अब हमारा मिलाग परमिश्व से हो नहीं सकता प्रियो बहुत सारे जीवन इस कारण से और पाप और पाप और पाप में गिरते चले जाने हैं ऐसे कहना चाहता हो प्र्योग आज सत्य के अवश्क्ता है जो प्रभू ने कहा प्रभू के बचल में लगए तुम सत्य को जानओगी तुम्हें स्वतंत्र कर देता आज disagree को जानने की आवश्यक्ता है प्रियो अधुद बात है मैंने एक कहानी को पड़ा प्रियो उस कहानी ने मुझे बहुत आनन्द दिया मैं थे वो पड़ ला था जिसमें एक तोते के विशे में उन्होंने बताया कि एक जगा है जहां पे जब तोता पालते हैं तो मालूब है वो पिंजरे में नहीं रखते वो तोते को कैद नहीं करते अजीब सी बात है तोता उरता नहीं है ना वो उसके परों को काईटते हैं फिर भी तोता उरता नहीं है वो उससी स्थान को उनके घर में ही रहता है वहलों को करते क्या है जब मैंने इस कहानी में पड़ा तो उसमें बताया गया था वो जब वो छोटे से तोते की बच्ची को लेके आते हैं जब वो पैदा ही होता है वो उसे लेके आते हैं और वो उसके एक पाउ में एक महीन सा धागा बांगते हैं और उसे एक लपली से जोड़ देते हैं और जब तोता उड़ने का प्रयास करता है तो होता में उस किताब की भीतर लिखा था कि जब वो दो साल तक ऐसा करते हैं तो तोते के मस्तिक्ष में तोते की सोच में आ जाता है कि अब में वह जीवन भरब रहे हैं भी पाएगा फिर महिट को काट अव सच में嫅 और उस चोड़िते हैं और उसकाहारी में लिखना था कि वो तो ताफुरता नहीं है वो शायद अपनी सोच में बैठा चुपा होता है कि मैं बोले नहीं सकता प्रियो ऐसा ही मिलर आपके साथ होता है आज शेतान भी हमें धोके से हमारे जीनों पे उसने ऐसे ही धागों को बांग रखा है ताकि हम सत्य को ना जान पाएं उसने हमारी सोचों में ही बैठा दिया है कि येश्यू मसी अब हमसे नराज है येश्यू मसी अब हमसे क्रोधित है येश्यू मसी अब हम पे गुस्सा है क्योंकि हमने अपने कादर के दारां से क्रूस पर चड़ा दिया है और अब हमारे लिए अब्धार की कोई आशा नहीं है अब हम सिर्फ नाश हो जाएगे प्रियो ऐसे जूट को आज हमें नकारता है प्रियो बाइबल बताती है परमेश्वति वच्छर में लेका है पाप की मजदूरी तो मृत्यू है और इसी मृत्यू को सहने के लिए ये शुबसी मेरे और आपके खातर इस संसार में आए प्रियो तो कि सब ने पाप किया था और उसकी महिमा से रहित हो गए थे और उस पाप की कीमत थी मृत्यू और इसलिए शुबसी संसार में आए प्रियोग और उनोंने अथ सम назв mitti को मेरा रात के लिए सहलिया परिम wanna believed too इसलिए थी ता कि उसके बच्चे अजाथ हो जाएं ता कि उसके लोग अजाथ हो जाएं उस बंधनों से जो शेतान ने हमारे उपर बान्द के रखा है जो हमें ये बताता है कि हमारे पाप शमा नहीं हो सकते जो हमें इस गेंड में डालता है कि हमने बहुत अफराद किया और हम प्रभू के साथ मेल नहीं कर सकते प्रियो क्रूस इस बात का प्रतीक है कि ये शिमसी ने सारे गुना सारे पाप अपने उपर ले लिए टाकी इसके बच्चे अजाद हो जाएं और हमारा मिला परमेश 열keeper के साथ हो जाएं प्रियो यह हमारे जिए आनिट की बात है और पवित रात्मा ये सब्क्ते हम पर रिमील करते हैं पवित रात्मा हमें बताते हैं कि हम अब हम परमेशल की सन्ताने हैं प्रियों हमें इसके जूट को नकार देना है अपने जीवनों से हमें मना दूना है उसका इंकार करना है चाहे हमने कैसे भी अपराद किये हो प्रियों लेकिन पौवितरात्मा हमें अपरादों के प्रति कायल करते हैं ये अंतर है दुष्ट हमें बताता है शेतान हमें बताता है तुमने अपराथ किया है और तुम परमेश्यों के पास नहीं जा सकते वो हमें उसकी संदति से दूर करता है पर पवितरात्मा हमें काहल करते है जब हम अपराथ करते हैं जब हम गुना करते हैं पाक रूम से कहते हैं बेटा तुमने गल्दी करी है बेटा तुमने गुना किया है बेटा तुमने पाप किया है शमा मागो और प्रबु के साथ उतने संबन को बहतर करो प्रियो यही अक्तर है यही अक्तर है शेतान नहीं चाहता कि आप परमेश्यो को जाने वो नहीं चाहता है कि आप पर मिश्र के उस सक्ते को जाने जो उसने क्रूज पर हमारे लिए किया है उसके सुछ समचार तक हम पहुँच पाएं कि ये शुमसी हमारे लिए मारे गए गारे गए और जी उटे पता है यूसुफ और क्राइस्ट को जब मैं देखना हूँ तो मुझे बहुत समाता लगती है वो सिंबॉलिकली यूसुफ मुझे क्राइस्ट के रिप्रेजेंटिशन में दिखाई देते हैं किती खूबसूरत बात है आप देखे जब यूसुफ के भाई को ये बात नहीं पता थी कि यूसुफ मरा नहीं है वो मिصर में पहुँच गया है और अफो एक अधिकार ही बन चुका है वो पुर्धान मंतरी बन चुका है मिस्र का और जब यह अनाज के लिए महाँ जाते हैं और जब वो इन बातों को इनके ओपर प्रगर्ट करता है पता है इसके भाई भी दोश में जी रहे थे इसके भाई भी दोश में थे कि हमने तो इसे घाद होने के लिए दे दिया था पर ये अब हमें माडालेका अब युस्व हमें माडालेका वो अपना बदला लेगा पर उसफ ने क्या कहा बचन बताता है प्रीयो युस्व ने ये बहाई उसे कहा इसके लिए तुम अपने आपको दोशी मत ठहराओ मेरे प्रियो आज यही है ये शुमसी जब मेरे और आपके लिए मारे गए और आज लोग उन्हें मारा हुआ समझ रहे हैं उन्हें लगता है कि वो मर गए पर परमिशन ने उन्हें अधिकार दे लिया है अब वो पिता के दाईने और बैट चुके हैं प्रियो ये अधुबद बात है ये प्रकाशन है वो जी उटकर दाईने और बैट चुके हैं आज हम जब ये विश्वास करते हैं हमें लगता है कि हमने गुना कि ये अपने प्रभू को कुरूस पर चणाया प्रभू कहते हैं ये परमेश्यों ने तयार किया था हमारे उधार के लिए ये परमेश्यों ने तयार किया था मेरे और आपके उधार के लिए प्रियो आज हमें सत्ते को जानना है वा सत्ते यही है कि ये श्वसी मेरे और आपके लिए मारे का इकाले का जी उटे ताकि मैं और आप सुतंतरता में चल सकें, मैं और आप पवित्रताई में चल सकें, ताकि मैं और आप परमेश्यों पिता की संतान बन जाएं, प्रियो अदुबुत बात है, परमेश्यों चाहते हैं, कि हम जूट को नकार दे, शेतान की जूट को नकार दे, पता है जब मेरा पुत्र जीवित है अब उनसे भेट कर सकता हूँ उसका मन आनंदित हो गया मेरे प्रियो जब आप इस सकते को जान लेके आपका पिता आपका ये शुनासरी अब आपके साहथ है उसने आपको दोश लगाने के लिए नहीं किया पर मिश्वर कलाम में लिखा है मेरे प्रि ये शुमस्य में उधार देने के लिए आए प्रियो जब ये बात याकुप को मलपड़ी वह अनदित हो गया आज मैं देखता हूँ आज जब आप ये बात जान लेंगे कि सच में प्रभु हमारी और किस निखास लेखते हैं वो किस दृष्टी से मुझ और आपको देखते हैं तो हम सब्दय को जान पाएंगे सच में वो हम से फ्रेम करते हैं वो अंपे तरस दिखाते हैं वो इसने नहीं आए कि हम डंड़े थो जाए हम पर डंड के आजए और ये वरगु इसलिए आए कि हम उठार पाले प्रियों आज हम इस सब्दय को जानना है ये श्िमस्य पर क्रोधित नहीं है परमिश्य कला में लिखा जब परमेशर तुम्हारी ओर है तो तुम्हारा विरोधी कौन हो सकता है प्रियो कर वो हमारी ओर है हमें आनद करने के विशक्ता है हमें जूट कर विश्वास नहीं करना है शयताना आज आपको जूट में गिराना चाहता है व प्रियों आज आपको इस सत्य को जानना होगा, अपने अधिकारों को जानना होगा, आपको उस तूदे के माने नहीं बनना है, जिसने अपने मस्तिक्ष में बैठा लिया था, कि आपको उड़े नहीं सकता, प्रियों आप सोतंत्र के गए लोग हैं, येश्यु मसी ने आपको स्वतंत्र किया है उसने जब क्रूज पर अपनी जान दी उसने हर एक मास से आपको स्वतंत्र कर दिया आप स्वतंत्र के गए लोग है अप उसकी संताने उसके बेटे उसकी बेटिया है अब आपको जूट का इंकार करने के विशकता है मेरे प्रियो, यदि गुना आपसे हो गया है, परमेश्व एकलाब में लिखा है, यदि कोई पाफ करे, तो पिता के पास हमारा सहाय विद्बान है, हलेलूरिया, आगर हम गुना दर रहे हैं, पाफ कर रहे हैं, हमें प्रभू के पास जाने के विश्चता है, हमें ठहर नहीं ह हैं, अगर दुष्ट ने आप से कहा दिया, शेतान ने आप से कहा दिया, कि तुमने पाफ के आए, अब आप उसकी दूर हो गया आप परमेश्व से, आप विश्वास ना करें प्रियो, आप भुत ले टेके, प्रभू के सामने शमा मागें, अपने प्रादों को प्रभू क सामने रखें और उससे वापस में मिलाब करें और प्रभु आपके हरे इक अपरात को आपके पीट के पीछे प्रेग देगा और आपको निराश प्रेग चलने के वश्रक्ता नहीं की प्रियों अधबदबात है आज आप सब्ने कुछान लीजे और सब्की करते हैं और आपको शुद्य करते हैं ये फिटा को दिखाते हैं कि पिता देख इसके गुनाह की सजा मैंने अपने हाथों में ली है मैंने कीले ठुपवाईएं प्रभू ताकि मेरा बच्चा मेरा बेटा मेरी बेटी स्वतंत्र हो जाए और पता पिता उन कीलों को देखता है पिता उन काटों को देखता है और आपको शमा कर देता है हालिलुईया, प्रियों यह आनन्द की बात है, मेरे आपके लिए, और हमें असी सत्य में जन्ना है, हमें इस Бात के अवश्तानी कि हमारी शाहरे इक फिलिंग्स क्या है, हमें इसकी उपस्तती नजर आती है, या नहीं आती है, प्रमिशर के कलाम पे बरोसा करीं, पर विश्य गलाब कहता है कि प्रभू हमारे साथ है प्रभू हमारे साथ है वो मुझे दिखाई दे ना दे मैं उसको महसूस करने पाऊं या ना करने पाऊं उसकी प्रतिग्या है कि वो मेरे साथ रहता है प्रभू ने का मैं तुम्हारे आगा की चलता हूँ फ्रेओं आज विश्वास करें सत्य पर पर प्रभू आपके साथ प्रभू आपकी ओर है आपको निराश्योने के अश्युनिया आजानन दित हो जाएं, शेयर अप करें अपने आपको, और प्रभू के साथ वापिस एक गहडाई के संबन में जाएं, उसके जूट को नकारें, अपने मस्तिक्ष को परमीशकियों लगाएं, हर एक उस धूटी कल्पना को जो शेतान ने आपके हिदे में डाली है, उन्हें सर्थ दुबारा से एक अच्छे संबन में आगी में, आए प्रात न करें, महन पिता मैं आपका धन्यवाद करता हूँ, धन्यवाद करता हूँ, इन बातों के लिए प्रभू की आपने सच में अपने लुगत से बात करी है, पिता आज जूट ने उनके हिदे को नकरात्मक ना दिया, प्रभू आज उस सत्य को नहीं जान पारे क्योंकि शेतान ने उनकी आँखों को अंधा कर दिया है, पिता, हाँ प्रभू तेरे सुसमाचात का प्रकाश उनके उपर नहीं पड़ पा रहा है, पिता, प्रभू मैं चाहता हूँ कि आज आज आप उनसे बात करें, हरे को जूट उनके हड़े से उखार दिया जाए प्रभू जी, तेरे कलाम केता है प्रभू हरे को पौदा जो मेरे स्वर्गे पिता ने नहीं लगाया, वो खाणा जाएगा, आज खार दीजे प्रभू हरे एक पौदे को, आप पिता उखार दीजे, प्रमेश्वर जो बंतृता को प्राब करें और इस स्वर्गे को जाने कि ये श्यू मेरे खातिर मालक ना गार गै गाले गए और जी उठें, और युगानियों को जीवित हैं और दूबारा वो इस समसार मे आएंगे, यही तूसमछार है प्रभू, यही तूसमछार है, और यही तूसमछार, अज प्रभव में जोदश से बान दा जाय मैं चाहता हूं परजाल स्वाथ करें Pramilisya से आप बहुत प्यार करते हैं इस नत्व को छाहने पाए कि आप इसलिए नहीं आए वह तो में स्वाक देंट किया गया हो तो अँठी हाह दिए करें प्रभवेश्यू मैं आपके लोगों को आपके आतो थो परमकों करें आपके आपको दया नहीं है नहीं है आप उनसे बात करें फ्रेयों आप विश्वास करें कि आज के बार आपके जीवन पहले के समाने रहेंगे आज के बार आप बदल जाएंगे फ्रेयों जब आप इस सत्य को जान लेंगे सत्य आपको स्वतंत्र करने का अब आपको सत्य में चलने की आवश्रक्ता है निश्य जब आप इस मचल की दोरा आशीष बाते हैं आप हमें लिखें हमें वाटसप करें हमें पताएं कि परमिश्यों में आप से बात करें अपनी कमाईयों को आप हमसे शेयर कर सकते हैं प्रभव आपका आशीष दें